शाशन प्रशाशन ने पुलिस बल का प्रयोग करते वे जिस प्रकार से अभियर्थियों के होसलों को तोड़ने की कोशिश की थी उससे कहीं ज़्यादा उठ करके अभियर्थियों ने अपनी मांगों को प्रबलता से रखा है उसी का नतीजा है कि आज सरकारे भी उनके सामने न्यात्मस्ता को करके जुग गई है बैक प्रमोट मुद्दे पर सासन इस्तर पर 10 लोगों के प्रतिनीदी मंडल को बुलाया गया है DLA representatives को कि वह इस मुद्दे को समझाए और बैक प्रमोट मुद्दे पर क्या कुछ उनके द्वारा मांग की जारी है उसके बारे में चर्चा करने के लिए यहाँ पर मैं विश्येस रूप से टिपपड़ी कर दू कि यहाँ पर 50% आप लोग की जीत हो चुकी है लेकिन जो 50% जीत बाकी है वह इसी बात पर निर्भर करेगी कि कल आप लोग के द्वारा किस प्रकार से संगर्थ किया जाता है यहाँ पर आप लोगों ने बहुत बार देखा होगा कि PNP और SCRT पर चर्चा के लिए बुलाये तो जाता है और अभिरती वहाँ से संतुष्ट हो जाते हैं कि हाँ हम लोग प्रमोट हो चुके हैं और लेकिन फिर से आपके साथ गलत वेवार किया जाता है आपको प्रमोट नहीं किया जाता है हो सकता है कल भी आपके साथ ऐसा ही वेवार किया जाए तो इसलिए मैं कह रहा हूँ सुबह जादा सजादा आप लखनव इको गार्डन में पहुँचे अगर आप लखनव है या फिर उसके आजपास जिले से है तो भी आपको भारी संख्या में वहाँ पर उपस्तित होना चाहिए क्योंकि सरकार का जो फैसला होगा प्रमोट के संदर में वह आपके फेवर में आता है या फिर फेवर में नहीं आता है या पूरी तरीके से डिसाइड होगा आपकी संख्या बल को देख करके क्योंकि निश्ची तोर पर एक मनवैग्यानिक दबाव सरकार पर जरूर बनता है संख्या बल को देख करके और आज जिस प्रकार से आप लोगों ने संगर्स किया है वो काबिले तारीफ है और आपको अब इस संगर्स को विराम नहीं रखना है क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि जल्द से जल्द आप लोगों को ये खुशकबरी दूँ कि आप सभी प्रमोट हो चुके हैं और आप आप चतुर समेश्टर की पढ़ाई कर सकते हैं लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा जब आप ज्यादा सज्यादा वहाँ पर संग्या बल दिखाएंगे बीना संग्या बल के कुछ भी नहीं होगा मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ आप लोग 50% जंग जीत चुके हैं कल भारी संख्या में वहाँ उपस्तित जरूर रहेगा बचे हुए 50% जंग को जीतने के लिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान करें आपका दिन शुब हो